तो दोस्तो तुसी अक्सर ही एह नोडिस कीता होवेगा कई वार एको ही जगाते बैठे बैठे या फिर पैर नू मोड के बैठन ते पैर अचानक दे नाड ही सुन पैजान दे हन तो आटे नाड भी जिरूर कदे ना कदे एहजा होया होवेगा एहजा महसूस हुनदा है कि हाथ या पैर दे विच बिलकुल भी सेंसिविटी नहीं है बिलकुल ही सुन हो चुके हन हथा आते पैरा दे विच एहजा महसूस हुनदा है कि जिमें की अपने हथा दे उते कीडियां तोर रही होन ते दोस्तो एफजा अक्सरी अपने नाड हुंदा है आपगा सारे ही इस प्रावल्म नो बहुती नॉर्मल समझ दे हैं अथे इस प्रावल्म नो इग्नूर कर देंदे हैं लेकिन धोस्तो मैं तो अनु दस दमा कि ये तो अनु इस प्रावल्म लगातर हो रही है लगातार दो तेन मीने तक एहजी समस्या हो रही होए ताँ दोस्तो किते ना किते एह तो अड़े लई बहुती सीरिस प्रॉलम हो सकती है यही एक बहुती वड़े खत्रेदा संकेत है इसलिए दोस्तो तुसी साफ़दान हो जाओ आई दे वीडियो दे विच ऐसी तो नो एही दसांगे जे तो आटे हथा पैरा दे विच बहुत जादा चेर तक सुनपन रेंदा है ताँ दोस्तो तुसी इसनो बिलकुल भी नजर अंदाज ना करो क्योंकि यह गंबीर बमारी दी और इशारा करदा है आउ दोस्तो देख दे यहां कि एहजा क्या होंदा है तो दोस्तो जे तुसी एको ही जगाते बहुत देर तक बेठे हूँ आटे तो आटा पैर या हाथ किसे दवाव हेट आ रहा होवे ता उस जगा दे उत्ते ऑक्सीजन दी कमी हो जान दी है यानि कि अपने उस शरीर दे पाट दे विच ऑक्सीजन सही तरीके न नहीं पहुँच दी आते एह किसे भी अंग दे विच नस दे दबन दे उत्ते हुंदा है जिस दिन हाथ या पैर सुन हो सक्दे हन इस दिन हाल तो अड़े पैरा दे वे जन जना आट भी महसूस हो सक्दी है थोड़ी देर बाद ज़र तुसे अफ़े हाथा पैरा नो हलोने हो या फिर मालिश कर दे हो इस तरीके नहाँ आपने सुन पन नो खत्म कर सक्दे है तो दोस्तो एता सी नॉर्मल जी गल जेड़ी की बहुत लोका नो हुंदी है लेकिन जेता नो एह जी प्रावलम बहुत ज़्यादा हुंदी है बार बार हुंदी है या थे हमेशा हुंदी ही रहींदी है काफी समय तो तुसी इस प्रावलम नो फेस कर रहे हो ताँ दोस्तों इग्नोर बिल्कुल भी ना करो क्योंकि दोस्तों इह कई ब्मारियां दा संकेत है इस देवे सब्तों पहली ब्मारी आउंदी है डाइबटीज जेकर तो अड़े हथ पहर ज़्यादा तर सुन रहें दे हन ताँ दोस्तों ती प्रसेंट मामलिया देवेच इस दा एक कारण शूगर है जिस कारण अपने हथ पहर बार बार सुन हो जान दे हन हो सकता है कि तो अड़े बलड देवेच शूगर दी मातरा वद गई होवे ताँ दोस्तों तुससी सब तो पहला वद शूगर दी जाच करवा लगो ताँ दोस्तों इसो बाद कई वेरी एह होनँदा है कि तो अड़े शुरीर दे दो अंग एक साथ सुन पैजान दे होन यानि कि तो अड़े दोनों हाथ या फिर दोनों पैर एक साथ सुन पैजान दे हून तो दोस्तो एह अपने श्रीर देविच कुछ खास विटामिन दी कमी दे करण होंदा है विटामिन्स हन विटामिन B12, पोटाशियम, केलशियम, आयरेन, मैगनीजियम इन्हा विटामिन्स दी श्रीर देविच कमी होंदे, अपने हाथ या पैर सुन होंदे हन एहजे देविच थकावट या फिर आलस दावी एहसास होंद लग जनदा है इस दे इलावा थाइरेड वी एक वज़ा है, जिसकारण तो अड़े हाथ या पैर सुन पैसकदे हन आते थाइरेड ज़्यादा बिगण दे नाड तो अनू काफी ज़्यादा आलस या फिर सुच्टी महसूस हो सकती है अपना वजन वजन लग जनदा है या फिर कटन लग जनदा है वाल भी चाडन लग जनदे हन अते जेकर तो अनू वी एहजे लख्षन दिस रहे हन ता अग्गे चलके तो अनू थाइरेड दी प्रावलम हो सकती है इसलिए तुसी थाइरेड दी वी जाच करवा सकते हो तो दोस्तो आव आपकर एलू इलाज दे वारे जान दे है जेशे दे इस्तमाल करके तुसी इरना सारीं ही बमारियां तो बच सकते हो तो दोस्तो जेत वड़े श्रीर दे के से वी खास हिसे वेच सुन होड़ी समस्या हुंदी हे इस दे वेच तुसी मालिश दी मदद ले सकते हो हर रोज नेमित रूपनार मालिश करन दे नार ब्लेड प्लेशर कंट्रॉल दे विच रहेंदा है माश पेसियां मजबूत हुंदियां हन जिस दिनार अपने हत पैर बार-बार सुन नहीं हुंदे ये कर तो अनू कोई भी हेल्थ प्रावलम नहीं भी है ता भी तो अनू मालिश दे नार फाइदा होवेगा मालिश दे ले तुसी सर्सों दा तेल इस्तमाल दे विच ले सकते हूं तिल दा तेल इस्तमाल दे विच ले सकते हूं या फिर तुसी जैतुन दे ओयल नू भी इस्तमाल दे विच ले सकते हूं तेल नूँ हलका या गरम करो, मालिश करो, या फिर किसे तभी मालिश करवा लवो तो दोस्तों दूजा अपाई ए है कि किसे भी टब दे बेच तुसी हलका गरम पानी पा लेना है पानी उन्ना ही गरम होना चाहिदा है, जिनना कि तुसी सहन कर सको आते उस दे विच तुसी पादेना है सिद्धा नमक दो चम्मच आते जदो नमक एहे कोड़ जावे ता पेरा नूँ उस दे विच डबोके रखो इस दिनाल ता नूँ बहुती ज़्यादा अराम मिलेगा, बहुती रिलेक्स फिल होऊंगे आते सुन नाले पेरान तुसी इस दे विच पाऊंगे ता अनू तुरंती इस दा फाइदा मिलेगा इस दिलावर आतनू सौन तो पहला सौन आते हल्दी दा प्रयोक करो सौन आते हल्दी दे नाल श्रीर दा बलड शर्कूलेशन चंगा हूंदा है अपनी या नसा नू मजबूती मिल दी है अते शरीर शुद्ध हुंदा है अपनी बोड़ी डेटॉक्स हो जान दी है अते इस दे लिए तुसी की करना है कि एक गलास दोधे विच एक चोहताई पौडर सौंडदा लेना है अते एक चोहताई चम्मच हल्दी पौडर लेना है अते इस दोधे विच पाके तुसी दोधे वोईल कर लेना है अते इस दो राद नू सौंड तो एक कंटा पिला पिना है इस दे लावा तुसी डेली डाइट दे विच तुसी एहजी चीजा नू शामिल करो जैस दे विच विटामिन B12, केलशियम, आइरन अते मेगनीज दी तो सब्तो पहली चीज है केला केले दे विच मेगनीज नूँ पाशियम काफी चंगी मात्रा देविच पाया-जानदा है। पूरे देन देविच दो के लिए जरूर खाओ, पालक नूँ डाइट देविच शामिल करो, तिला नूँ डाइट देविच शामिल करो, इसलिए लावे तुसी ओरेंज नूँ खा सकते हो, आओ जान देए कि विटामिन B12 दे लिए आपनों की करना होवेगा, जेडिये विच चीजा मिट्टी देविच पैदा होंदिया हन, उनना देविच विटामिन B12 होंदा है, इसलिए दोस्तों डाइट देविच आलू, गाजर, मूली, शलगम, चुकंदर नूँ शामिल करो, इस दे नाल नाल सब तो ज़्यादा विटामिन B12, डैरी प्रोडेट्स देविच ह तो ज़्याद नाल बढ़िया हों या चीजा नूँ अपने डाइट देविच शामिल करो, इसलिए दोस्तों रजानना एक गलास दोड तो ज़्यादा है, या फिर तुसी आवदे डाइट देविच शामिल करो, जूस नूँ पीन दे रहो, तो दोस्तों मैं तो एक रेस्प मिनरल्स भी मिल जानगे, तुसी कर देविच रोटियां ता बणों नहीं होंगे, बस तुसी एक कुस चीजा नूँ आटा गुनल विले उस देविच पा देना है, आते उस देविच बढ़िया हूँ या रोटिया नूँ खाना है, तो दोस्तों उस देविच की की एड करना अद्दा, चमच जवाईन, दो चमच अलसी नूँ मिलोना है, तुसी की करना इनना सारी चीजा नू mixer देविच या फिर हमाम दस्ते देविच भी कोटल लेना है, तुसी की करना है कि जदो भी आठा गुणना है, तँ यन度 सारी चीजा नू मिलोना है, ईते तुसी खोद कोई भी नुकसान नहीं होंदा है तो दोस्तो आज दी वीडियो दे विच इनना ही तो दोस्तो जान तो पहला साथे चैनल जूरू सब्सक्राइब करो और इसी तरह दे नम नमे हेल्थ टिप्स जान रण दे ले साथे चैनल जूरू सब्सक्राइब करो तो दोस्तो आज दे वीडियो दे विछ इनना ही तुसी हेल्दी रहूं एही मैं चौनना हाँ